नमस्कार, मेरा नाम है अभिषेक कुमार और मैं आप सबका स्वागत करता हूं NTSE magnet brains के प्लेटफॉर्म पे। तो पूरी Magnet Brains की टीम आपके साथ है, आपको तैयारी करवा रहे हैं नेशनल टैलेंट सर्च एग्जामिनेशन की। तो पूरी टीम के साथ हम होंगे कामयाब, इसी चीज के साथ हम आज की शुरुआत करते हैं। तो इस वीडियो में सर आप क्या कवर कर रहे हैं? तो इस वीडियो में मैं कवर कर रहा हूं DPQ, और DPQ का जो टॉपिक है वो है क्लासिफिकेशन। तो आपसे ये उम्मीद करता हूं कि इस वीडियो को आप तभी वॉच कर रहे होंगे जब आपने मेन थ्योरी लेक्चर पूरा वॉच किया होगा। तो मेन थ्योरी लेक्चर जो कि मैंने 25 क्वेश्चंस नॉन वर्बल के सॉल्व करवाए थे, टॉपिक था क्लासिफिकेशन। आपसे ये उम्मीद करता हूं कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोग गए होंगे, आपने वहां से एक शीट डाउनलोड की होगी जिसमें अराउंड 15 क्वेश्चंस होंगे जो कि as a homework as a DPQ मैंने आप लोगों को प्रोवाइड की थी और जिसका सॉल्यूशन वीडियो अब आप लोग वॉच कर रहे हैं। तो अगर आपने ऐसा नहीं किया है, खुद से सॉल्व नहीं किया है, तो पहले खुद से सॉल्व करिए, उसके बाद इस वीडियो को एज अ सॉल्यूशन के तौर पर अपने आंसर्स को क्रॉस चेक करने के लिए आप इस वीडियो को वॉच करिए। चलिए हम लोग शुरुआत करते हैं। तो पहला क्वेश्चन हमारे DPQ का क्या था? तो पहला क्वेश्चन हमारे DPQ का कुछ इस प्रकार से था कि आपके सामने पांच ऑप्शन होंगे, ठीक है। पांच ऑप्शन में से कोई एक ऐसा फिगर है जो कि आपको क्लासिफाई करना है, आपको ढूंढना है कि क्या गलती है। मतलब चार फिगर एक जैसे हैं, ठीक है, किसी पैटर्न को फॉलो कर रहे हैं और एक फिगर ऐसा है जो कि उस पैटर्न को फॉलो नहीं कर रहा, ठीक है। तो क्लासिफिकेशन इसी को कहना है, क्लासिफाई करना है हमें, हमें पांच में से कोई एक ढूंढना है, ठीक है। चलिए हम किस नजर से देखें, हम कैसे देखना चालू करें। तो सबसे पहले आप जब ड्राइंग देख रहे हैं तो आप देख रहे हैं यहां पे आप लोगों को एक इस तरह का सेंटर में साइन दिख रहा है और इसका जो डायरेक्शन है सारे फिगर्स में एक ही तरफ है। मतलब आप देख रहे हैं कि सबका जो सेंटर में डिजाइन बना हुआ है वो सारा सारा सेम है, तो इसमें कोई अंतर नहीं होगा। फिर आप वॉच कर रहे हैं कि सबके सेंटर में दो दो लाइन है, ठीक है। तो सबके आप देखिए इसमें भी दो लाइन, इसमें भी दो लाइन, इसमें भी दो, इसमें भी दो, इसमें भी दो, तो यहां पे भी कोई अंतर नहीं है। अंतर कहां होने वाला है? तो कहीं ना कहीं आपको जो डिफरेंस दिखने वाला है वो आपको दिखने वाला है ऊपर और नीचे एक लाइन आपको यहां पे दिख रही है, ठीक है। तो इन दो लाइन को अगर आप ध्यान से वॉच करें सारे फिगर्स में तो आपको अंतर समझ आ जाएगा। देखना मैं कैसे वॉच कर रहा हूं। आप देखो पहले फिगर में आप देख रहे हो ये लाइन ऐसी बनी हुई है और ये लाइन इधर है, मतलब एक दूसरे के अपोजिट में है। सबसे पहली बात, एक दूसरे के अपोजिट में, एक अगर ऊपर है तो एक नीचे है। दूसरा, दोनों एक दूसरे को फेस कर रहे हैं, दोनों एक दूसरे को फेस कर रहे हैं। अगर ये इस तरफ है तो ये इस तरफ बनी हुई है, तो दोनों का जो फेसिंग है वो एक तरफ है और एक डिफरेंट साइड पे है, मतलब मैं कहूँगा कि एक अगर एक नीचे है तो एक ऊपर है, इस तरीके से आप इस चीज को समझ पा रहे हैं। तो एक नीचे एक ऊपर है और दोनों एक दूसरे को फेस कर रहे हैं। यहाँ पे आप देखेंगे कि यहाँ पे इस फिगर में ये जो नीचे की लाइन है और ऊपर की लाइन है, अगेन ये ऊपर नीचे तो है लेकिन अपोजिट फेस कर रहे हैं, मतलब अपोजिट साइड पे। तो एक सिमिलर साइड पे मतलब एक दूसरे को देख रहे हैं, फिर एक दूसरे को अपोज कर रहे हैं। फिर आप नेक्स्ट में वॉच करिए कि ये लाइन पलट गई, जो नीचे थी वो अब ऊपर चली गई है और जो ऊपर थी वो नीचे थी। तो क्या अंतर दिखा यहाँ पे? मुझे ये दिखा कि जो हॉरिजॉन्टल लाइन है ये वाली, अगर ये ऊपर जा रही है तब भी तब भी उसके सामने वाली जो दूसरी हॉरिजॉन्टल लाइन है वो अपोजिट फेस कर रही है, मतलब वो भी एक अपोजिट डायरेक्शन में है। फोर्थ वाले फिगर में आप देखिए, अगर नीचे कोई लाइन है तो ऊपर लाइन है, तो यहाँ पे कोई अंतर नहीं दिख रहा, सब कुछ बढ़िया चल रहा है, ऊपर लाइन है नीचे लाइन है। एक अंतर मुझे समझ आ गया इतने सारे फिगर्स में बात करने के बाद, वो ये कि यहाँ पे जो दो लाइन है हॉरिजॉन्टल, वो फिगर के एक ही साइड पे बनी है, एक ही साइड पे बनी है मतलब इस साइड पे ही बनी है, लेकिन हर फिगर में आप देखेंगे कि अपोजिट साइड्स है। तो मैं कहूँगा कि ये फोर्थ वाले फिगर में एक छोटा से डिफरेंस के कारण मैं कहूँगा कि मैं ये क्लासिफाई कर पा रहा हूं कि जो ये फोर्थ फिगर है ना, ये डिफरेंट है, ये डिफरेंट है। मतलब मेरा ऑप्शन ये डी ऑप्शन पे मैं टिक करूंगा कि फोर्थ फिगर में कोई ना कोई कमी मुझे नजर आ रही है। वो ये नजर आ रही है जो रीजन मैंने दिया है कि दोनों लाइन एक ही तरह फेस कर रही हैं, यहां पे अपोजिट, यहां पे अपोजिट, यहां पे एक दूसरे के अपोजिट, यहां पे भी एक दूसरे के अपोजिट, लेकिन यहां पे दोनों एक ही डायरेक्शन में, ठीक है। तो ये अंतर के कारण मैं कहूंगा फोर्थ फिगर में कमी है, ठीक है। तो ये कुछ अलग फिगर है जो कि डिफरेंट फिगर है, और मैंने देखा कि मेरा आंसर भी फाइनली डी का क्या आया, फोर, ठीक है, मतलब डी आया, डी ऑप्शन पे ग्रीन टिक आया। तो इस तरीके से क्वेश्चन नंबर वन का आंसर है डी। मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर टू की तरफ, इसको करते हैं बोर्ड क्लियर। और क्वेश्चन नंबर टू आपके सामने है। ये फिगर क्या कह रहा है, इसको आप वॉच करिए। ये कह रहा है कि आप अगर ध्यान से देखें तो पहले बॉक्स के अंदर आपको एक यहां पे एक इस तरीके का फिगर दिख रहा है, तीन और चार और पांच, मतलब पेंटागन दिख रहा है, ठीक है। पेंटागन के अंदर आपको एक क्वाड्रिलेटरल दिख रहा है, चार साइड वाला फिगर दिख रहा है, और चार साइड वाले फिगर के अंदर आपको एक आ, छह मतलब हेक्सागन यहां पे नजर आ रहा है। तो ये एक हेक्सागन मुझे नजर आ रहा है। मुझे क्या समझ आई, कितनी लाइन्स है, मुझे ये समझ आई कि बाहर बनने वाला पेंटागन मतलब पांच साइड वाला है, ठीक है, अंदर बनने वाला जो फिगर है वो एक क्वाड्रिलेटरल है, मतलब कि चार साइड का है, और उसके अंदर बनने वाला जो फिगर है वो एक हेक्सागन है, एक दो तीन चार पांच छह, छह साइड है, इसका मतलब सिक्स साइड का एक फिगर है। तो पहले फिगर में अगर मैं ध्यान से देखूं तो पांच चार छह ये पैटर्न कुछ फॉलो होता हुआ मुझे नजर आ रहा है, ठीक है। आगे देखते हैं सेकंड वाले फिगर में अगर मैं देखूं तो यहां पे एक दो तीन, चार और पांच। बाहर बनने वाला फिगर अगेन पांच, ठीक है। अंदर बनने वाला एक क्वाड्रिलेटरल है, ये एक क्वाड्रिलेटरल है मतलब कि चार, और इसके बाद उसके अंदर बनने वाला एक ट्रायंगल है मतलब कि तीन साइड वाला, ठीक है, देख लेते हैं। उसके बाद ये सेकंड फिगर था। थर्ड फिगर में मैं क्या देख पा रहा हूं, थर्ड फिगर में मैं देख पा रहा हूं कि बाहर एक ट्रायंगल बना हुआ है, मतलब तीन साइड का फिगर है, अंदर एक क्वाड्रिलेटरल है और फिर उसके बाद उसके अंदर एक पेंटागन है, एक दो तीन चार पांच, तो एक पेंटागन है मतलब तीन चार पांच, ये वाला एक पैटर्न फॉलो होता हुआ दिख रहा है थर्ड फिगर में। फोर्थ फिगर के अंदर मैं क्या देख पा रहा हूं, तो फोर्थ फिगर में देख पा रहा हूं कि बाहर एक दो तीन चार पांच छह एक हेक्सागन बना है, उसके बाद अंदर एक पेंटागन बना है, एक दो तीन चार पांच, पांच साइड, फिर उसके अंदर एक क्वाड्रिलेटरल एक क्वाड्रिलेटरल मतलब चार साइड का एक फिगर बना हुआ है, ठीक है, एक दो तीन और चार। इस फिगर में मतलब फिफ्थ फिगर में मैं क्या फॉलो करता हुआ देख रहा हूं कि फिफ्थ फिगर में मुझे यहां पे दिख रहा है एक दो तीन और ये चार साइड, ठीक है। तो यहां पे मुझे चार साइड दिख रही है, मतलब एक बाहर क्वाड्रिलेटरल, अंदर एक पेंटागन, ठीक है, और उसके बाद उसके अंदर एक दो तीन चार पांच छह एक हेक्सागन, तो चार पांच छह। तो यहां पे क्या डिफरेंस कौन से फिगर में मुझे नजर आ रहा है वो मुझे ढूंढना है बेसिकली। तो ये मैं कैसे ढूंढूं, देखिए क्या, चार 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 सेंटर में चार चार है और यहाँ पे दो में पांच है, तो कोई अंतर नहीं, इन दो में पांच है, फिर तीन छह चार है। क्या सीरियल वाइज कुछ फॉलो हो रहा है? पांच चार छह फॉलो हो रहा है, पांच चार तीन फॉलो हो रहा है। आप देख रहे हैं डिसेंडिंग ऑर्डर पांच चार तीन, फिर यहां पे एक असेंडिंग ऑर्डर तीन चार पांच, ठीक है, यहां पे छह पांच चार एक डिसेंडिंग ऑर्डर कम होती हुई, फिर यहां पे चार पांच छह एक बढ़ती हुई क्रम। तो यहां पे एक बढ़ता हुआ एक कम होता हुआ क्रम है, मतलब डिसेंडिंग है, ठीक है, यहां पे असेंडिंग है, फिर इसमें डिसेंडिंग है, ठीक है, और फिर इसमें आप देख रहे हैं जो वो है डिसेंडिंग है। लेकिन पहले वाले फिगर में अगर मैं देखूं तो पांच चार छह मतलब बढ़ता हुआ क्रम है, ठीक है, पांच नहीं सॉरी यहां पे तो कुछ पैटर्न ही फॉलो नहीं हो रहा, पांच बढ़ता हुआ क्रम, फिर छोटा, फिर एकदम से बढ़ गया, तो ना ये फॉलो हो रहा है ना ये फॉलो हो रहा है, मतलब ये फॉलो नहीं हो रहा। तो मैं कहूंगा कि पहला फिगर कोई पैटर्न फॉलो नहीं कर रहा, इस कारण मेरी मार्किंग फर्स्ट फिगर की तरफ जाएगी, ठीक है, कि फर्स्ट फिगर जो है वो अलग है, मतलब आंसर जो है वो ए होना चाहिए। चलो चेक कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर टू का आंसर क्या ए है, चेक करते हैं। यस, देखिएगा क्वेश्चन नंबर टू का आंसर ए है।
आपको रीजन समझ आया क्या रीजन था? रीजन ये था कि कितनी लाइंस, जब भी इस प्रकार का फिगर आए ना, एक के अंदर एक, एक के अंदर एक, तो नंबर ऑफ लाइंस फिगर्स की काउंट कर लीजिए, हो सकता है आपका जवाब वहीं आपको मिल जाए। तो ये एक ट्रिक था, टिप था क्वेश्चन नंबर टू के जरिए में कि क्लासिफिकेशन प्रकार के अगर क्वेश्चन आते हैं तो आपको किस तरीके से चलना है। क्लियर है? मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री की तरफ। थर्ड क्वेश्चन हमारा क्या था? थर्ड क्वेश्चन में आप देख रहे हैं <coughs> कि three three leaves, three leaves, three leaves, three leaves, three leaves, कोई अंतर यहाँ पे नहीं दिख रहा है, हर फिगर में तीन लीव्स है। ठीक है, इसके बाद यहाँ पे जो पैटर्न फॉलो होता हूं मुझे दिख रहा है कि कहीं ना कहीं मूवमेंट हो रहा है। अगर मूवमेंट को मैं पकड़ूं तो मैं देख रहा हूं कि ये दोनों लीव्स एक साथ लगी हुई हैं। ठीक है, ये वाली लीफ कुछ अलग है, थोड़ी दूरी पे है। ऐसे ये दोनों लीव्स एक साथ लगी हुई हैं और ये लीफ दूरी पे, ये दोनों लीव्स एक साथ है और ये लीफ दूरी पे है, ये दोनों लीव्स एक साथ है और ये एक दूरी पे है। तो इस तरह का पैटर्न अगर मैं देखूं तो ये दोनों लीव्स भी एक साथ है और ये लीफ जो है ये अलग है। ठीक है, अंतर कहां दिख रहा है? अगर मैं मूवमेंट करके देखता हूं तो दो लीव्स पहले ऊपर की तरफ थी जो दोनों साथ लगी हुई है, तो मैं डॉट एक मार्क कर देता हूं। ठीक है, यहां पे भी एक डॉट मार्क कर देता हूं, यहां पे भी एक डॉट, यहां पे भी एक डॉट। दो लीव्स जो साथ में लगी हुई है, थोड़ा सा उनमें डिस्टेंस कम है, तो मैं वहां पे एक एक डॉट मार्क कर देता हूं। अब देखना, ये पहले ऐसे था, फिर ये नीचे आ गया, तो मूवमेंट इस तरफ हुआ और फिर ये और इस तरफ हल्का सा नीचे आया, ठीक है, और फिर ये ऊपर की तरफ चला गया और इसके बाद ये यहाँ पे, मतलब अगर ये डॉट यहाँ पे था तो क्या डॉट का मूवमेंट मुझे दिख रहा है क्या कहीं पे? अगर मैं पकड़ूं कि ये इस तरह का इस डायरेक्शन में मूवमेंट था, अगर ये इस डायरेक्शन में था तो डॉट पहले यहाँ, फिर यहाँ, फिर एकदम से ऊपर घूम के ऊपर की तरफ चला गया। तो मैं देख रहा हूं दो लीव्स जो यहाँ पे थी वो पहले नीचे आई, तो ये पार्ट ऊपर चला गया, फिर वो लीफ इसका एक, अगर ये लीफ मूव करती है तो मूव करती है तो ये दो लीव्स यहाँ आएंगी, फिर यहाँ आएंगी, ये एंटी डायरेक्शन घूमता रहेगा, फिर दो लीव्स यहाँ, फिर ये यहाँ चिपकी हुई। तो ये फिगर दो तीन चार, और उसके बाद यहाँ पे फिर मैं देख रहा हूं कि ये जब मूवमेंट करेगा और अगर ये इस साइड आएगा, इस साइड आएगा, मूव करके अगर इस साइड आएगा तो ये दो लीव्स इस साइड रहेंगी और एक ऊपर रहेगी। मेरे हिसाब से इसका आंसर ए होना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे जो मूवमेंट मुझे दिख रहा है ना, वो मूवमेंट मुझे ऐसा प्रतीत हो रहा है कि जब ये चीज इधर मूव कर रही होगी ना, तो ये वाली जो लीव है ये इसके नाइन्टी डिग्री पे कुछ बनी हुई है। क्या ऐसा कोई अंतर है? क्या इसका आंसर ए है? देख लेते हैं। यस, इसका आंसर ए है। अंतर कहां मुझे मिला इस चीज को आप भी समझने की कोशिश करना। मैं देख पा रहा हूं कि जब दो लीव यहां पे बनी है इस तरीके से, तो एक 90 डिग्री का फिगर यहां पे बना है। मतलब दो जब ऐसी बनी है तो यहां पे करेक्ट 90 डिग्री बनता हुआ मुझे नजर आ रहा है, जो कि एक अंतर है। यहां पे आप देखेंगे तो इसके सामने 90 कहीं नहीं बन रहा, इस लीव से 90 कहीं नहीं बन रहा। ऐसे ये लीव भी 90 नहीं बना रही, ये लीफ भी अलग है और ये लीफ भी अलग है, मतलब यहाँ पे कुछ मुझे फिगर अलग दिख रहा था, इन दोनों के बीच का डिस्टेंस भी बहुत करीब में दिख रहा है, ठीक है। तो मैं कहूँगा इसका आंसर ए है। क्यों? क्योंकि ये लीव्स जो है ये ज्यादा पास में है, बहुत ज्यादा पास में है, और यहाँ पे 90 डिग्री का एंगल बनता हुआ मुझे नजर आ रहा था, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर थ्री का आंसर ए होगा कि पहले फिगर में कुछ चेंजेस हैं। क्वेश्चन नंबर फोर देखिएगा, इसका आंसर क्या है। <coughs> तो एक सर्कल है, एक सर्कल है, सर्कल है और सर्कल है, ठीक है। अगर आप ध्यान से देखें तो इनके नीचे ये जो बन रहा है, ये जो डिजाइन बन रहा है, यहाँ पे आपको कुछ ना कुछ अंतर देखने को मिल जाएगा। तो चार फिगर हैं आपके सामने, और वो चार फिगर में जब ये आप सर्कल को रोटेट करेंगे, मतलब इस फिगर को जब आप रोटेट करेंगे तो आप देखेंगे एल रोटेट होकर इस डायरेक्शन में आया, और ये एल रोटेट हो जब होगा तो अगर इस डायरेक्शन में रोटेट होगा तो इसका फेस बनने वाला इस तरफ होना चाहिए था, जो कि इधर बना हुआ है। डायरेक्शन चेंज हो गया, डायरेक्शन चेंज हो गया। यहाँ पे भी ये देखो, ये एल इस साइड बना हुआ है, तो डायरेक्शन इसी साइड आना चाहिए था। अगर ये रोटेट हो रहा है तो डायरेक्शन इस एल का इस साइड होना चाहिए, इस तरीके से, इस तरीके से, इस तरीके से, ठीक है। लेकिन ये उल्टे साइड पे आ गया, तो मैं कहूँगा कि क्वेश्चन नंबर फोर्थ का आंसर थ्री है, ठीक है। रोटेट हो रही है चीज, रोटेट होते समय ये जो एल है इसने अपना पूरा डायरेक्शन ही बदल लिया, मिरर इमेज बन गई, ठीक है, इधर हो गया, पलट गया। जबकि इसका मूवमेंट अगर हो रहा था तो वो इस डायरेक्शन में एंटी क्लॉकवाइज होना चाहिए था, ठीक है। ये एल का जो डिजाइन है ये ऐसा होना चाहिए था, ना कि इस तरीके से। क्लियर है? तो क्वेश्चन नंबर फोर्थ का आंसर थ्री है, that mean C option. Clear? चलो बोर्ड करते हैं, क्लियर चेक करते हैं। यस, देखिए क्वेश्चन नंबर फोर्थ का आंसर हमारा सी ऑप्शन आया। यहाँ तक आपने चार क्वेश्चन देखे हैं, उनके आंसर देख लिए हैं। फिफ्थ क्वेश्चन आपके सामने है, फिफ्थ क्वेश्चन को आप देखिए। फिफ्थ क्वेश्चन में आपको बहुत सारे साइन दिख रहे हैं हर ड्राइंग में, क्या कुछ अंतर दिख रहा है? तो आप देखेंगे क्रॉस, क्रॉस के बाद सर्कल, ट्रायंगल, प्लस का साइन, इक्वल टू का साइन है, और ये जो क्रॉस यहाँ पे बना था वो एक उल्टे साइड पे आ गया, मतलब यहाँ आ गया। बाकी सर्कल अपनी पोजीशन पे ही है। यहाँ पे सर्कल ने पोजीशन चेंज की, ये नीचे आ गया, और ये सर्कल फिर यहाँ ऊपर चला गया और घूम के यहाँ आ गया, ठीक है। तो सर्कल सर्कल में मैंने डॉट मार्क कर दिए, ट्रायंगल यहाँ पे भी है, यहाँ पे भी है, यहाँ पे भी है, यहाँ पे भी है और इसमें भी है। तो ट्रायंगल के लिए मैं ट्रायंगल का एक शेप बना देता हूं। पहले नीचे था, ऊपर चला गया, फिर साइड हो गया, फिर नीचे आ गया और फिर ये ऊपर है। तो देखो आप सर्कल ट्रायंगल सब में था, इक्वल टू का साइन इसमें भी है, इसमें भी है, इसमें भी है, इसमें भी है और इसमें भी है।
ठीक है, लेकिन इसका भी कहीं ना कहीं कोई मूवमेंट हो रहा है, ठीक है। प्लस का साइन, प्लस का साइन, प्लस का साइन, बट यहाँ पे आप देखेंगे यहाँ पे भी प्लस का साइन है, इसमें नहीं है, इसमें नहीं है, ये मल्टीप्लीकेशन का साइन है, इसमें multiply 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 multiply, plus का साइन नहीं है। यहाँ पे देखो एक रेक्टेंगल बना हुआ है लेकिन प्लस का साइन नहीं है, तो मैं कहूँगा फोर्थ फिगर में अंतर दिख रहा है, बाकी सब फिगर सिमिलर है, ठीक है। मतलब सब सिमिलर मतलब पोजीशन अलग अलग है, लेकिन सिंबल जो अंदर बने हुए हैं ये सिंबल्स यहाँ पे इस फिगर में नहीं दिख रहे, बाकी सब में दिख रहे हैं। प्लस का साइन दिख रहा है, इक्वल टू का साइन दिख रहा है, ट्रायंगल दिख रहा है, मल्टीप्लाई दिख रहा है, सर्कल दिख रहा है। तो एक दो तीन चार पांच फिगर तो दिख रहे हैं, यहाँ पे भी एक दो तीन और चार दिख रहा है, पांचवा फिगर प्लस का साइन नहीं है। तो इसलिए मैं कह रहा हूं कि इसका आंसर जो है वो डी ऑप्शन है। क्वेश्चन नंबर फाइव का आंसर डी होना चाहिए, मतलब कि फोर्थ फिगर में कहीं ना कहीं कमी है। यस, देखिएगा इसका आंसर आप लोगों के सामने क्लियर है। तो पांच क्वेश्चन हम लोग कर चुके हैं, दस क्वेश्चन और हैं जिनके आंसर्स आपके सामने हैं। वीडियो के साथ बने रहना क्योंकि यहां पे आपको मिल रहे हैं सॉल्यूशंस। क्वेश्चन नंबर सिक्स आपके सामने क्या है, देखिएगा। एक लाइन है और लाइन के दोनों साइड पे मुझे दोनों अलग-अलग साइड पे मुझे सर्कल दिख रहे हैं। यहाँ पे भी एक लाइन है, सर्कल यहाँ है और ये दूसरे साइड पे बना हुआ है। मतलब देखो एक दूसरे को अपोज कर रहे हैं, मतलब एक ऑल्टरनेट साइड्स पे बने हुए हैं। यहाँ पे भी एक लाइन है, ये सर्कल अगर ऊपर है तो ये सर्कल नीचे की तरफ है। यहाँ पे भी एक लाइन है, ये सर्कल अगर इधर है तो ये सर्कल ऊपर बना हुआ है, ठीक है, एक दूसरे साइड पे बना हुआ है। ये सर्कल अगर यहाँ पे है तो इसके दूसरे साइड पे एक सर्कल बना है, इसका मतलब यहाँ पे तो अंतर नहीं है, सारे सर्कल जो है वो एक दूसरे को अपोज कर रहे हैं, ठीक है। क्या इनका रोटेशन जब हो रहा है क्या ये वैसे के वैसे ही है? तो हम रोटेशन चेक करते हैं। देखिएगा अगर ये ऐसा है, मतलब इस पोजीशन में है, ऊपर अगर डार्क सर्कल है, ये डार्क सर्कल अभी यहां पर है, अगर मैं इसको रोटेट करता हूं तो ये सर्कल इसी साइड बना हुआ है, ठीक है, ओके। ये अगर नीचे की तरफ रोटेट कर रहा है तो ये सर्कल नीचे आ गया, जबकि अगर ये रोटेट करता, अगर ये हॉरिजॉन्टल लाइन होती तो ये डार्क सर्कल ऊपर होना चाहिए था जो कि नीचे बना हुआ है, ठीक है। फोर्थ फिगर चेक कर लेते हैं। यहां पे अगर ये फिर से रोटेट होता है तो आप देख रहे हैं डार्क सर्कल ऊपर बना हुआ है, ठीक है, और यहां पे भी जब ये रोटेट होके इस डायरेक्शन में आता है तो जब ये नीचे की तरफ रोटेट होके ऊपर आ रहा है तो ये सर्कल यहां पे अपनी सही पोजीशन पे बना हुआ है, एकदम सही है। डार्क सर्कल सही है, डार्क सर्कल सही है, यहां कुछ गलती दिख रही है, ठीक है, यहां गलती है। क्या गलती है कि जब ये रोटेट हो रहा है तो डार्क सर्कल ऊपर होना चाहिए था और ये जो डार्क नहीं है ये नीचे होना चाहिए था, जो कि मुझे चेंजेस नजर आ रहे हैं। तो थर्ड फिगर अलग है, मतलब आंसर इसका सी होना चाहिए। चेक कर लेते हैं क्या सिक्स्थ क्वेश्चन का आंसर सी है।
यस, देखिएगा क्वेश्चन नंबर सिक्स का आंसर सी है। क्लियर? इस तरीके से हम लोग छह क्वेश्चन कर चुके हैं। सातवां क्वेश्चन आपके सामने है, क्या है सेवेंथ क्वेश्चन का सॉल्यूशन, ये भी चेक कर लेते हैं। देखिएगा, एक दूसरे को अपोज कर रहे हैं क्रॉस का साइन, एक दूसरे को अपोज कर रहा है क्रॉस का साइन, यहाँ पे क्रॉस का साइन आमने सामने है, यहाँ पे एक दूसरे को अपोज कर रहा है, यहाँ पे एक दूसरे को अपोज कर रहा है। तो अगर रोटेशन हो रहा है, कहीं पे भी जा रहे हैं, तो एक दूसरे को चीजें अपोज कर रही हैं, बट यहाँ पे आमने सामने बन गया, अपोज नहीं हो रहा, मतलब डायगनली नहीं बना हुआ, अलग अगल बगल बना हुआ है। तो मैं कहूँगा थर्ड फिगर में यहाँ पे चेंजेस हैं, इसका आंसर सी ऑप्शन होना चाहिए। C option, question number seventh का आंसर सी होना चाहिए। बोर्ड कर लेते हैं क्लियर, देख लेते हैं। यस, क्वेश्चन नंबर सेवेंथ का आंसर हमारा सी ऑप्शन है। तो इस प्रकार से आप देख रहे हो रोटेशन चेक करने पे कितना आसान तरीके से हमें जवाब मिल रहा है। रोटेशन चेक कर रहे हैं, आमने सामने अपोजिट साइड चेक कर रहे हैं। तो क्लासीफाई करने के ये कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स हैं जो कि मैंने मेन थ्योरी में भी बताए हैं, आपको DPQ में भी समझा रहा हूं। क्लियर? तो सात क्वेश्चन हमारे सामने हो चुके हैं। एट्थ क्वेश्चन देखिएगा, एट्थ क्वेश्चन में क्या है देखिएगा, थ्री लाइन्स है, अगेन थ्री लाइन्स है, थ्री लाइन्स है, ट्रायंगल बना दिया, कुछ कुछ एक डिजाइन बना रही है, लेकिन देखो आप तीनों फिगर में थ्री थ्री लाइंस है, एक दो तीन, एक दो तीन, एक दो तीन, एक दो तीन, बट यहाँ पे आपको तीन लाइन ऐसे तो दिख रही है, एक यहाँ पे हॉरिजॉन्टल लाइन भी दिख रही है, चौथी लाइन भी दिख रही है। क्लियर है ये चीज? तो मैं कहूँगा एट्थ क्वेश्चन का आंसर जो क्लासिफाई हम कर रहे हैं, एक ऐसा फिगर जो कि बाकियों से मैच नहीं हो रहा, कहीं ना कहीं कुछ चेंजेस होंगे, वो चेंजेस फोर्थ फिगर में मुझे नजर आ रहे हैं। फोर्थ फिगर का मतलब मेरा आंसर डी ऑप्शन होना चाहिए। कौन सा ऑप्शन? डी ऑप्शन होना चाहिए। तो एट्थ का आंसर डी है। बोर्ड कर लेते हैं क्लियर, चेक कर लेते हैं। तो यस, क्वेश्चन नंबर एट्थ का आंसर ये डी ऑप्शन है। क्लियर है? मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन्थ की तरफ। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ क्या है? तो नाइन्थ क्वेश्चन में आप देख रहे हैं एक सर्कल है और सर्कल के अंदर कुछ लीव्स बनी हुई है, लेकिन यहाँ पे कहीं ना कहीं कुछ अंतर है। मुझे एक नजर में जो समझ आ रहा है वो अंतर जो है, देखो यहाँ पे एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, एट लीव्स है। यहाँ पे जो है वो चार लीव्स हैं, जस्ट हाफ हो गया। फिर इसके अंदर एक दो तीन चार पांच छह सात, सेवन लीव्स हैं। यहाँ पे एक दो तीन चार फोर लीव्स है, एक दो तीन चार पांच छह, छह लीव्स है। तो क्या मैं ऐसा बोल सकता हूं कि यहाँ पे एट लीव्स, यहाँ पे फोर लीव्स, यहाँ पे फोर लीव्स, यहाँ पे सिक्स लीव्स, सारे के सारे इवन नंबर्स हैं। यहाँ पे सेवन लीव्स है, एक ऑड नंबर है। तो थर्ड फिगर में कुछ ना कुछ चेंजेस हो सकते हैं। एक अंतर तो मैं ये पकड़ता हूं थर्ड फिगर को देख के, ठीक है, कि थर्ड फिगर में जो नंबर ऑफ लीव्स है वो सेवन है, सेवन है, इसलिए एक ऑड नंबर है, तो हो सकता है आंसर थ्री ये हो।
या मैं ऐसा भी बोल सकता हूं कि हर लीव के अपोजिट में एक लीव है। देखो इसके अपोजिट में, इसके अपोजिट में, इसके अपोजिट में, इसके अपोजिट में, यहां पे इसके भी अपोजिट में, इसके भी अपोजिट में शेप बना हुआ है। यहां पे इसके अपोज में है, इसके अपोज में है, इसके अपोज में है, इसके अपोज में है, इसके अपोज में है। जहां पे भी एक लीव बनी है उसके अपोजिट साइड पे एक लीव दिख रही है। लेकिन जब आप इस फिगर को देखो तो इसको अपोज तो कर रही है, इसको भी अपोज कर रही है, इसको भी अपोज कर रही है, बट ये चीज यहां पे कंप्लीट नहीं हो रही, यहां लीव होनी चाहिए थी, ठीक है। तो यहां पे मैं कहूंगा थर्ड फिगर में मुझे अंतर समझ आ रहा है। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ का आंसर सी ऑप्शन होना चाहिए। क्लियर है? बोर्ड कर लेते हैं क्लियर, आंसर चेक करते हैं। यस, क्वेश्चन नंबर नाइन्थ का आंसर <coughs> सी ऑप्शन है, सॉरी। <coughs> ठीक है, ऐसे ही हम मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर टेंथ की तरफ। टेंथ क्वेश्चन क्या है? नाइन्थ क्वेश्चन यहां पर हो गया। टेंथ क्वेश्चन क्या बोल रहा है इसको भी चेक कर लेते हैं। देखो three leaves, three leaves, three leaves, three leaves, three leaves, ठीक है। और क्या अंतर समझ आ रहा है? ये समझ आ रहा है कि दो लीव्स अगर साथ में है तो एक लीव उसके अपोजिट में है, दो लीव्स अगर साथ में है तो एक लीव उसके अपोजिट में है, दो लीव्स अगर साथ में है तो एक लीव उसके अपोजिट में है, दो लीव्स अगर साथ में है तो एक लीव उसके अपोजिट में है, दो लीव्स अगर साथ में है तो एक लीव उसके अपोजिट में है। तो सब जगह वही चीज है। मूविंग पैटर्न को एक बार देख लेते हैं। मूविंग पैटर्न जब मैं देखूंगा तो ये चीज ऐसे मूव हो रही है, मतलब डंडी ऊपर की तरफ जा रही है, डंडी ऊपर, फिर ये मूव होके अगर नीचे आ रही है डंडी तो कर्व इसको अपोज कर रहा है, ठीक है, डंडी को कर्व अपोज कर रहा है, ठीक है। मूव होकर आते हैं तो इस तरीके का फिगर है। तो यहां पे तो मुझे मूवमेंट में कोई अंतर समझ नहीं आ रहा, ठीक है। सेंटर में बन रहा एक डिजाइन है। जब भी इस तरीके की छोटी छोटी चीजें दी हो ना तो उन छोटी छोटी चीजों को आप पॉइंट करो, कहीं ना कहीं अंतर दिख जाएगा। देखो इस सेंटर पॉइंट के पास में ये दो डिजाइन बने हैं, एक बाहर बना है, ठीक है। इस सेंटर पॉइंट के पास में दो डिजाइन बने हैं, एक दूर बना है। इस सेंटर के पास में दो डिजाइन बने हैं, एक दूर बना है। इस सेंटर के पास में दो डिजाइन बने हैं और ये तीसरा वाला दूर ना बनते हुए ये भी पास बन गया। यहां पे ये डिजाइन दूर चला गया, सेंटर से दूर चला गया, दो पास में। तो आप देख रहे हो क्या कि एक सेंटर पॉइंट के पास में बनने वाला डिजाइन दो है और एक पॉइंट दूर बन रहा है, डिजाइन दूर बन रहा है, बट फोर्थ फिगर में तीनों के तीनों जो डिजाइन है वो सेंटर पॉइंट के पास में बने हैं। तो मैं ऐसा बोल सकता हूं कि टेंथ क्वेश्चन में फोर्थ फिगर एक अलग फिगर है। तो ऐसे बोलने के लिए हम कहेंगे डी ऑप्शन को मैं मार्क करूंगा। यही एक अंतर मुझे नजर आ रहा है और कोई नहीं। तो टेंथ क्वेश्चन का आंसर डी ऑप्शन होना चाहिए। चेक कर लेते हैं, बोर्ड करते हैं क्लियर, ठीक है, मूव करते हैं आंसर की तरफ। यस, क्वेश्चन नंबर टेंथ का आंसर डी ऑप्शन आया हमारा। तो देख रहे हैं छोटे छोटी चीजों पे भी यहां पे क्लासिफाई हो सकता है, आपको ये सब छोटी छोटी बातों पे ध्यान देना है। क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ की तरफ चलते हैं। इलेवेंथ क्वेश्चन क्या कह रहा है, चलो इलेवेंथ क्वेश्चन को ध्यान देना। इलेवेंथ क्वेश्चन में कह रहा है दो लीव्स साथ में है और दो लीव्स दूरी पे है, ठीक है। यहां पे दो लीव्स साथ में है और आप देख रहे हैं ये दो लीव्स दूरी पे तो है लेकिन बहुत ज्यादा दूरी नहीं है जितनी दूरी यहां पे मुझे नजर आ रही है। ऐसे ही यहां पे भी दो लीव्स साथ में हैं, ठीक है, और इनके सामने वाली जो लीव्स है इसमें भी दूरी दिख रही है, दूरी दिख रही है, दो लीव्स साथ में है, दूरी दिख रही है। लेकिन मुझे समझ ऐसा आ रहा है कि इसका आंसर वन होना चाहिए। क्यों? क्योंकि ये जो दो बाहर की लीव्स हैं ये बहुत दूरी पे बनी है, एक दूसरे से भी ज्यादा दूरी पे बनी है। यहां पे ये दोनों लीव्स एक साथ हैं, ये दोनों लीव्स पास में, ये दोनों लीव्स पास में, ये दोनों पास में, ये दोनों पास, ये दोनों पास, ये दोनों पास, ये दोनों पास। अंतर मुझे फर्स्ट में नजर आ रहा है, इलेवेंथ का फर्स्ट, ठीक है। तो यहां पे व्यूइंग मतलब देखने के बाद जो मुझे चीज समझ आ रही है वो पहले फिगर में आप देख रहे हो कि कहीं ना कहीं एक अलग ही अंतर आपको नजर आएगा। ये दोनों लीव्स जो हैं ये पास में तो है लेकिन इन दोनों के बीच की जो दूरी है बाकी फिगर्स के कंपैरिजन में, ठीक है, वो बहुत ज्यादा नजर आ रही है। लेकिन इन दोनों में थोड़ा पास, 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 नहीं इन दोनों में, ठीक है। तो ये दो लीव्स हैं, आपस में जो दूरी है वो कम है, यहां पे बहुत ज्यादा बीच में गैप जो है वो बहुत ज्यादा गैप है, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ का आंसर ए है। क्लियर? चलो बोर्ड करते हैं क्लियर। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ देखिएगा। ट्वेल्थ क्वेश्चन में आप देख रहे हैं three lines, three lines, three lines, three line, three line, और थ्री लाइंस के एंड पे एक जगह एरो बना है, एक जगह क्रॉस बना है, एक जगह सर्कल बना है। सर्कल क्रॉस एरो, ठीक है, फिर सर्कल क्रॉस एरो, सर्कल, ये सर्कल क्रॉस एरो, ठीक है, सर्कल, ये सर्कल क्रॉस एंड एरो। तो ये सब फिगर्स में मुझे यहां पे कोई अंतर नहीं दिख रहा, लेकिन अगर आप सेंटर का ये डॉट देखें, ये डॉट किन के बीच में बना है? ये बना है एरो हेड और सर्कल के बीच में, ठीक है। ऐसे ही सर्कल और एरो हेड के बीच में अगेन यहां पर एक मुझे डॉट समझ आ रहा है। फिर से ये जो डॉट है ये मुझे नजर आ रहा है कहां पर, ये एरो हेड और क्रॉस के बीच में नजर आ रहा है। बल्कि इन दोनों फिगर्स में कहां नजर आ रहा था, एरो हेड और सर्कल के बीच में, एरो हेड और सर्कल के बीच में। तो ये एरो हेड और सर्कल के बीच में मुझे डॉट समझ आ रहा था, जो कि यहाँ पर है। इन दोनों फिगर में यहाँ अंतर है। आगे का एक फिगर चेक कर लेते हैं पहले। एक एरो हेड है, एक सर्कल है, एक एरो हेड है, एक सर्कल है, इसके बीच में डॉट है। एक एरो हेड है, एक सर्कल है, इसके बीच में डॉट है। तो अंतर मुझे जो समझ आया वो समझ आया है मुझे थर्ड फिगर के अंदर। यहाँ पे एरो हेड और सर्कल के बीच में डॉट ना होके वो है एरो हेड और क्रॉस के बीच में। तो यहाँ पे थर्ड फिगर में चेंजेस है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ का जो आंसर है वो थ्री फिगर, थर्ड फिगर है। और थर्ड फिगर ऑप्शन पे अगर मैं मार्क करूँगा तो ये है C option. Clear? Twelfth question clear करते हैं, आंसर चेक कर लेते हैं। यस, देखिएगा क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ का आंसर ये सी आया। तो इस प्रकार से आप बारह क्वेश्चन कर चुके हैं, तीन क्वेश्चन और अब आपके सामने। देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। इस क्वेश्चन में भी ये देखो यहाँ पे लाइन वाले फिगर्स हैं, मतलब फिगर्स हैं जिनमें नंबर ऑफ लाइंस हैं। तो हम एक काम करते हैं, मैंने अभी पीछे एक क्वेश्चन किया था, वहाँ पे मैंने ये सब समझाया था कि जब भी इस तरह के फिगर्स वाले आए, एक के अंदर एक फिगर हो, तो उस समय नंबर ऑफ लाइंस को जरूर काउंट करना। देखो मैं एक बार पहले वैसे काउंट करता हूं, देखना बाहर बनने वाला पाँच साइड का फिगर है और अंदर बनने वाला छह साइड का फिगर है। मतलब बाहर एक पेंटागन बना है दो और तीन पाँच, और अंदर एक हेक्सागन बना है। बाहर एक क्वाड्रिलेटरल बना है और अंदर एक ट्रायंगल बना है, यहाँ पर ये चीज है, ठीक है। फिर इसके बाद अंदर, बाहर एक ट्रायंगल बना है और अंदर एक क्वाड्रिलेटरल बन गया, ठीक है। बाहर एक क्वाड्रिलेटरल बना है और अंदर पेंटागन बना है। अच्छा, फिर उसके बाद यहाँ पे एक दो तीन चार पाँच, बाहर एक पेंटागन बना है और अंदर एक हेक्सागन बना है। तो आप देख रहे हैं कि पाँच छह पाँच छह चार तीन चार पाँच, ठीक है। अगर मैं फॉलो करूँ ऊपर वाले नंबर्स को, देखना बाहर बनने वाला फिगर देखिएगा, बाहर बनने वाला फिगर पाँच साइड का, फिर चार साइड का। अगर मैं नीचे की तरफ जाऊँ तो तीन साइड, फिर यहाँ पे दो साइड और यहाँ पे एक साइड होनी चाहिए थी, लेकिन फिर ये दोनों फिगर गलत हो रहे हैं यहाँ पर। अगर मैं देखूँ ऑल्टरनेट फिगर्स की, बाहर बनने वाला फिगर पाँच चार पाँच चार पाँच, बाहर बनने वाला फिगर अगर इस तरीके से बनता कि बाहर बनने वाला फिगर की जो नंबर ऑफ साइड्स होती वो पाँच होती, ऑल्टरनेट में चार हो जाती, फिर पाँच होती, फिर चार हो जाती और फिर पाँच हो जाती। तो आप देख रहे हैं ऊपर की वैल्यूज दोनों सही आ रही हैं, बट यहाँ पे गलती मुझे नजर आ रही है कि बाहर बनने वाला फिगर जो है वो एक ट्रायंगल बन गया, तीन साइड का बन गया। ऑल्टरनेट में बाहर बनने वाला जो फिगर चल रहा था, यहाँ पे जो पैटर्न फॉलो हो रहा था, मेरे हिसाब से वो ये होना चाहिए था कि पाँच चार पाँच चार पाँच वाला पैटर्न फॉलो होना चाहिए था, जो कि नहीं होता हुआ दिख रहा। तो मैं कहूँगा कि क्यों ना इसका आंसर थ्री हो, ठीक है, थर्ड मतलब सी ऑप्शन होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर थर्टीन का सी ऑप्शन चेक कर लेते हैं। यस, देखिएगा पहली बार में ही हमने सॉल्व कर लिया क्या कि क्वेश्चन नंबर थर्टीन का आंसर सी है। पैटर्न एक पर्टिकुलर फॉलो हो रहा था बाहर बनने वाले फिगर के लिए, तो इस प्रकार का भी एक डिफरेंट क्वेश्चन आपको देखने को मिल सकता है। एक और अच्छा क्वेश्चन है जो कि इसके जस्ट बाद में है, ये वाला क्वेश्चन, और ये वाले क्वेश्चन ज्यादातर हो सकता है देखने को मिले, नहीं तो कहीं ना कहीं एक हायर लेवल की कॉम्पिटिटिव, कॉम्पिटिटिव एग्जाम में जहां आपका नॉन वर्बल और वर्बल के क्वेश्चंस आते हैं, वहां पे क्लासिफिकेशन टॉपिक में इस तरह का फिगर देख सकते हैं। एक के अंदर एक फिगर है और वो मूवमेंट कर रहा है, तो यहां पे एक छोटा सा टिप बोल लूं, ट्रिक बोल लूं, वो समझ जाओ, वो ये कि अंदर वाले फिगर्स भी मूव करते हैं बाहर वाले फिगर्स के साथ में, तो आपको वो एक मिक्स्ड फॉर्म, ये थोड़ा सा एक हटके क्वेश्चन आता है और देखने को मिलेगा। यहां पे आप देखो बाहर एक जो बॉक्स बन रहा है उसका मूवमेंट हुआ, कितना मूवमेंट हुआ, पंद्रह डिग्री का अगर मैं बोलूं, भाई वो चीज ऐसे थी ऐसी हो गई, तो अगर मैं ऐसे देखूं तो कोई चीज यहां थी अब वो यहां आ गई, अगर ये पैटर्न में देखूं, और ये चीज घूम के बाहर वाली घूम के सीधा ऊपर चली गई, मतलब ऊपर की तरफ ओपनिंग दे दी है, मतलब जो सर जो पॉइंट यहां था वो यहां था, थर्ड स्टेप में सीधा वो मुझे यहां दिख रहा है, मतलब ओपनिंग ऊपर की तरफ हुई। फिर उसके बाद यहां से पंद्रह डिग्री का मूवमेंट अगर मान लेते हैं, चलो अगर ये ऐसा है तो ये इधर आया, फिर उसके बाद ये चीज यहां से, यहां से जब यहां आ सकती है तो ये चीज घूम के सीधा कितने हाउस मूवमेंट हुई, तो देखना पहला फिगर यहां, दूसरा यहां, तीसरा यहां, चौथा यहां, पांचवें फिगर में ध्यान देना कि ये फिगर जो यहां पे ओपनिंग था वो घूमते हुए यहां से सीधा यहां आ गया, यहां आ गया, ये फिफ्थ स्टेप है, ठीक है। तो जो दो के बाद तीन आया, तो मैं ऐसा बोल सकता था कि पंद्रह और नाइंटी, तो पंद्रह और नाइंटी मतलब ये मेरा हो रहा था एक सौ पांच डिग्री, ठीक है, थर्ड फिगर में। फोर्थ फिगर के बाद एक सौ पांच डिग्री को अगर मैं चेक करूं तो पंद्रह और नाइंटी फिगर यहां पे आना चाहिए था, बट वो कहां चला गया, बाहर की तरफ, बाहर की तरफ चला गया। तो कहीं ना कहीं फिफ्थ फिगर में मुझे आउटसाइड के फिगर में ये अंतर दिख रहा है, लेकिन ये हमारा आंसर नहीं, इस तरीके से हम इसको नहीं देखेंगे क्योंकि अंदर के फिगर्स भी मूवमेंट दिखा रहे हैं। चलो ये फिगर बने रहने देते हैं, अंदर के फिगर का मूवमेंट देखना, जो यहां पे अंदर बना था, अगर ये ऐसा हॉरिजॉन्टल था तो ये पूरा घूमा, मतलब अगर मैं अंदर वाले फिगर के लिए ग्राफ आपको दिखाऊं तो कोई डॉट इधर था, ठीक है, वो डॉट यहां से सीधा घूम के यहां पे आ रहा है, मतलब कितना डिग्री मूवमेंट दिखा दिया यहां पे 90 प्लस 90 180 और प्लस 15, तो 180 प्लस 15 मतलब 195 डिग्री का मूवमेंट, ठीक है।
यहाँ पे चीज आ गई, इसके बाद ये यहाँ से घूम के सीधा ऊपर आ गई, यहाँ पे आ गई। तो कितने डिग्री का मूवमेंट हुआ? देखो पहले फिगर का ओपनिंग यहाँ था, फिर यहाँ बना और अब यहाँ बन गया। तो क्या मैं ऐसा बोल सकता हूँ यहाँ से ये 15 डिग्री और 180 डिग्री अंदर का फिगर का मूवमेंट देखा जाए तो 195 डिग्री का मूवमेंट आ रहा है, ठीक है। यहाँ पे ये चीज इधर थी, अब इधर आ गई है, ठीक है। तो पहली चीज इधर थी, फिर ऐसे आगे अंदर वाला फिगर पे ध्यान देना, अंदर वाले फिगर के डॉट पे ध्यान देना कि फर्स्ट यहाँ पे, सेकंड यहाँ पर, और फिर थर्ड मूवमेंट जो हुआ थर्ड फिगर में वो इधर है, मतलब अपने पोजीशन पे आ गई, यहाँ नहीं आई, यहाँ आनी चाहिए थी बट नहीं आई, ठीक है, यहाँ नहीं आई, कहाँ आ गई वो चीज यहीं पे आ गई, तो थर्ड फिगर यहीं बन गया वन और थ्री के सामने, ठीक है। फिर इसके बाद यहाँ से जो मूवमेंट है ऊपर पंद्रह डिग्री का मूवमेंट है, तो ऊपर पंद्रह डिग्री का मूवमेंट मतलब ये डॉट यहाँ पे आ गया। अच्छा, फिर उसके बाद ये चीज ऐसे है, ये अंदर वाले फिगर पे ध्यान दीजिएगा। फिर इसके बाद ये चीज अगर पूरी घूम के वापस आती है तो ये चीज घूम के नीचे की तरफ आ गई, यहाँ पे आ गई। तो कहीं ना कहीं है ना मुझे अंदर के फिगर में एक कमी नजर आ रही है। बाहर के फिगर का अगर मैं मूवमेंट देखूँ तो एज कंपेयर टू फर्स्ट, यहाँ पे मैं आपको ये समझाना चाह रहा हूं कि यहाँ के जो मूवमेंट्स हैं, देखो अगर मैं ऐसे मार्क कर दूं कि अगर फिगर को हम ऐसा पकड़ते हैं ऐसा, और इसमें अगर मैं एक मार्किंग कर दूं, मार्किंग में कैसी कर रहा हूं कि इस लाइन को पकड़ लेता हूं, किस लाइन को, इस लाइन को पकड़ता हूं, ठीक है, और इसके साथ वाली लाइन ये वाली पकड़ लेता हूं। तो यहां पे अगर ये फिगर घूम रहा है, घूमते घूमते ये लाइन अगर ऊपर की तरफ आई, यहाँ पे ये देखना ये लाइन इधर आ गई, तो ये वाली जो फिगर है ये इधर आ जाएगा, मतलब ये एकदम सही बना है अंदर वाला फिगर, ठीक है। और अगर ये फिगर फिर घूमता है तो ये लाइन इधर हो जाएगी, ठीक है, देखिएगा ये लाइन इधर हो गई और ये लाइन फिर इस साइड आ गई, एकदम सही चल रही है ये तीनों फिगर में। यहाँ पे अगर ये फिगर घूमता है, रोटेट करता है, ठीक है, ये रोटेट किया, ये रोटेट किया, ऐसे आ गया, तो ये जो लाइन इधर थी ये बेसिकली अब यहाँ आ गई है। कहाँ आ गई है, यहाँ आ गई है। देखना एक दो और तीन, नहीं ये लाइन यहाँ ना आके ये लाइन बेसिकली यहाँ आ गई है। कहाँ पे, ये वाली लाइन है हॉरिजॉन्टल। देखना ये ऐसा एक सीधा हुआ, एक, फिर दो और फिर तीन, तो ये वाली लाइन नीचे की तरफ बनी ये, और ये लाइन जो इधर थी ना वो भी ऐसा घूमा, फिर नीचे आया और फिर ऐसे चला गया, मतलब ये लाइन यहाँ पे आ गई। तो एकदम सही चल रहा है इन तीनों फिगर्स में। लेकिन अगर आप पहले फिगर को देखो, देखो मैं अगर ये रेड लाइन मिटा देता हूं, अगर आप ब्लू लाइंस को वॉच करते हो पहले फिगर के अंदर, तो जो लाइन यहाँ पे थी, अगर ये फिगर का रोटेशन कैसे चल रहा है, ऐसे चल रहा है, एंटी क्लॉकवाइज चल रहा है बेसिकली, इस चीज को आपको समझना पड़ेगा, ये एंटी क्लॉकवाइज है। लेकिन अगर ये फिगर इससे पहले बना होता, मतलब ये अगर ऐसा होता तो ये लाइन का पोजीशन यहाँ पे था, और इसके साथ बनने वाली लाइन अगर अपने वापस पोजीशन पे आती तो ये जो बॉक्स है ना, इस बॉक्स का रुख बेसिकली ऐसा होना चाहिए था, ये उल्टा बना हुआ है। बात को समझना, अंदर वाला जो बॉक्स है ना, मैं उसको पकड़ रहा हूं, नहीं समझ आया फिर से समझना क्या बोलना चाह रहा हूं मैं। अगर ये एंटी क्लॉकवाइज मूवमेंट है तो ये अगर इनिशियल फिगर है तो ये मूव करके ऐसे आया होगा, तो इसका मतलब ये जो लाइन मैंने डार्क की थी ये वाली लाइन थी, लेकिन इसके अंदर वाला जो बॉक्स है, ये जो बॉक्स है, ये वाला बॉक्स गलत बना हुआ है, ये वाला बॉक्स गलत बना है, मैं ये बताना चाह रहा हूं। देखो मैं तुम्हें यहाँ पे डायरेक्ट बना के दिखाता हूं फिर से। ये जो बॉक्स है ना, ये हर जगह पे अपना सही मतलब ऐसे बनना होना चाहिए था, मतलब एक्चुअल में कैसा होना चाहिए था, इसका रुख उल्टा होना चाहिए था, अपोजिट होना चाहिए था, जो कि नहीं है, जो कि नहीं है, ये ऐसा बन गया, ऐसा होना चाहिए था। ये मैं समझाना चाह रहा हूं। अगर आप दो मिनट वीडियो को पॉज करके इसको इमेजिन करेंगे तो ये बॉक्स बेसिकली इस डायरेक्शन में होना चाहिए था, तो ही अंदर मूवमेंट करता, जिस तरीके का मूवमेंट चल रहा है। बट पहले फिगर में वो मूवमेंट मुझे नहीं दिख रहा, मतलब वो बॉक्स गलत बना है, अंदर वाला बॉक्स गलत बना है। तो फर्स्ट फिगर में यहां पे मुझे कमी दिख रही है, इसका मतलब ए ऑप्शन जो है ये मेरा आंसर है, जो कि क्लासिफाई मैंने किया कि चारों फिगर एक जैसे हैं, पहले फिगर में कमी है। ठीक है, आंसर चेक कर लेते हैं, क्या है आंसर। यस, देखिएगा क्वेश्चन नंबर 14 का आंसर ए ऑप्शन आया, क्लियर है, ग्रीन टिक आ गया। तो आप लोगों ने रोटेशन को पढ़ना, ये थोड़ा सा अलग क्वेश्चन है, थोड़ा हायर लेवल के कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स में देखने को इस प्रकार के क्लासिफिकाई, classification के क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। क्लियर है, कैसे पकड़ना है ये समझ आ गया। फिफ्टींथ क्वेश्चन पे चलते हैं। लास्ट क्वेश्चन जो मेरी शीट का था वो ये था कि आप देखिए यहां पे ये जो फिगर आप देख रहे हैं, यहां पे सर कहां अंतर है, तो आप समझना कि सेंटर में सर्कल बना है, सेंटर में सर्कल बना है, यहां पे भी सेंटर में सर्कल बना है, बट यहां पे एक बॉक्स बन रहा है और यहां पे भी एक बॉक्स बन रहा है जो कि शेडेड नहीं है। तो मैं कहूंगा कि सेंटर पॉइंट को आप नहीं देख सकते, सेंटर पॉइंट देख के हम अपना जवाब नहीं दे सकते, क्योंकि अगर सर्कल सर्कल को पकड़ता तो यहां सर्कल बनता, यहां पे भी सर्कल बनता, फिर उस हिसाब से ये गलती है, ठीक है, कि यहां पे क्रॉस बन गया या ये गलती है। तो इससे सिर्फ एक कमी से मैं अपनी गलती नहीं बोल सकता। हम बाहर पे आते हैं, बाहर पे आप देखिए नॉन शेडेड एरिया को अगर आप देखो तो ये दोनों एक दूसरे को अपोज कर रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे ये इसके अपोजिट में यहाँ पे नॉन शेडेड एरिया है, इसके अपोजिट में यहाँ पे नॉन शेडेड एरिया, यहाँ पे दोनों एक ही साइड पे है बट ये एक दूसरे को अपोज कर रहे हैं, ठीक है। फिर ये दोनों एक ही साइड पे हैं और ये दोनों एक दूसरे को अपोज कर रहे हैं।
यहाँ पे ये दोनों एक दूसरे को अपोज कर रहे हैं। तो non shaded area fourth figure में अगर मैं देखता हूं तो ये चीज यहां पे बनी है और ये चीज यहां पे बनी है, मतलब एक दूसरे को अपोज तो कर रहे हैं, तो इस पे मैं कमी फाइंड नहीं कर सकता। एक चीज मैं और देख सकता हूं कि जो बाहर की तरफ ये जो बने हैं, ये जो फिगर्स बाहर की तरफ बने हैं, कहीं ना कहीं इनमें क्या अंतर है क्या डिजाइन में? तो मैं देख रहा हूं कि इस फिगर में, थर्ड फिगर में जो बाहर बनने वाला फिगर है वहां पे कर्व नजर आ रहा है, वहां पे कर्व नजर आ रहा है। बाकी बाकी जगहों पे आप देखें, बाकी फिगर्स में अगर आप देखें तो स्ट्रेट लाइंस का यूज हुआ है। स्ट्रेट लाइंस का मतलब ये ऐसा कुछ लाइंस का यूज हुआ है, लीनियर लीनियर लाइंस है, मतलब स्ट्रेट लाइंस है जिनका यूज हुआ है। यहाँ पे भी अगर आप देखें तो इस तरीके की थ्री थ्री लाइंस से लीव्स बाहर का आउटर बाउंड्री बना है, लेकिन कर्व्ड नहीं है। यहाँ पे भी ये स्टार टाइप का बना हुआ है, स्ट्रेट लाइंस का यूज हुआ है। यहाँ पे भी आप देखें स्ट्रेट लाइंस का यूज हुआ है, ये ऐसा है, यहाँ पे भी ये ऐसा है, ठीक है। तो स्ट्रेट लाइंस का यूज हुआ, बट यहाँ पे आउटसाइड में कर्व बना है। तो हो सकता है क्वेश्चन नंबर 15 का आंसर मैं थ्री बोलूं, ठीक है, क्योंकि बाहर बनने वाला जो फिगर है वो कर्व है, बाकी सब में जो सिमिलैरिटी दिख रही है, बाहर बनने वाली जो लीव्स हैं ये सब स्ट्रेट लाइंस हैं। तो मैं कहूंगा क्वेश्चन नंबर 15 का आंसर सी होना चाहिए, मतलब थर्ड ऑप्शन, ये जो थर्ड फिगर है ये इसका जवाब होना चाहिए। तो क्वेश्चन नंबर 15 का आंसर सी है, ठीक है। बोर्ड करते हैं क्लियर, चेक कर लेते हैं। यस, क्वेश्चन नंबर 15 का आंसर हमारा सी ही नजर आ रहा है। तो छोटी छोटी बारीकियों पे आपको ध्यान देना है, क्योंकि शेडिंग एरिया को अगर मैं देखूं तो इस फिगर में आके कुछ कंफ्यूजन क्रिएट हो सकती है। दूसरा, यहां पे भी एक दूसरे को अपोज कर रहा था, बट यहां पे इस फिगर में और इस फिगर में एक दूसरे के अपोजिट में नॉन शेडेड एरिया है, तो ये कमी मैं नहीं बोल सकता। मैंने देखा बाहर की साइड को, फिर मैंने जवाब दिया है। क्लियर है? तो 15 क्वेश्चन हम यहाँ पे सॉल्व कर चुके हैं dpq के क्लासिफिकेशन चैप्टर से। तो सर ये वीडियोस हम कहाँ देख सकते हैं इजीली? तो आपको कुछ नहीं, आपको आना है गूगल राजा के पास, वहां पे टाइप करना है Magnet Brains, आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस ओपन होगा। आप स्क्रॉल अप करते हैं तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखता है एक्सप्लोर टॉप कोर्सेज, और इसी के नीचे आपको किंडरगार्टन से लेके क्लास ट्वेल्थ तक कोई भी सब्जेक्ट, सब सब्जेक्ट यहाँ पे अवेलेबल है। एक्स्ट्रा लर्निंग NTSE का ऑप्शन आपको यहाँ पे दिखेगा जो आपको क्लिक करना है। तो एक्स्ट्रा लर्निंग पे आप चाहे क्लिक करिए या NTSE का भी एक ऑप्शन आपको दिखेगा, उस पर आप क्लिक करिए। आपके सामने इस तरीके का इंटरफेस ओपन होगा। आपकी टीचर जो stage 1 की तैयारी करा रहे हैं आप लोगों को, विभूति मैम हो गई, राहुल सर हो गए, यहाँ पे रिया चौहान मैम हो गई और आपके अपने अभिषेक सर। तो पूरी तैयारी आपकी सैट और mat की यहाँ पे हम लोग stage 1 की तैयारी करा रहे हैं। आपको जिस भी फैकल्टी की टीचर की आपको वीडियो वॉच करनी है उनके सामने यहाँ पे वॉच नाउ लिखा है। वॉच नाउ पे आप जैसे ही क्लिक करते हैं तो वॉच नाउ पे क्लिक करते ही आपके सामने इस तरीके का उन पर्टिकुलर टीचर द्वारा पढ़ाए हुए सारे सब्जेक्ट, सारे टॉपिक्स आपको दिखने लगेंगे। स्क्रॉल करिए, यहां से वॉच चैप्टर वाइज आपको नीचे सारे टॉपिक्स नजर आएंगे। आपको उन टॉपिक्स को जो सा भी टॉपिक देखना है उस टॉपिक को जब आप क्लिक करते हैं तो उसकी वीडियो रन होना स्टार्ट हो जाएगी विद थ्योरी 25 क्वेश्चंस, 50 क्वेश्चंस इतने आपको दिखेंगे। नहीं आपको DPQ की वीडियो वॉच करनी है तो सबसे लास्ट में यहाँ पे Daily Practice Questions का आपको एक हेडिंग दिखेगा। इसी के नीचे सारे टॉपिक्स के डीपीक्यूज जो कि 10 क्वेश्चंस, 15 क्वेश्चंस, 20 क्वेश्चंस के अराउंड Daily Practice Questions हम लोग देते हैं, उसका सॉल्यूशन वीडियो आप वॉच कर सकते हैं। तो इतना आसान है, जैसे ही आप इन पे क्लिक करेंगे तो वीडियो रन होना स्टार्ट। तो NTSE की तैयारी Magnet Brains वो भी 100% फ्री कोर्स आपको करा रहा है। आपको ये इंफॉर्मेशन अपने दोस्तों, अपने रिलेटिव्स, अपने से छोटे इन बच्चों को जो कि सेवन्थ एट नाइन्थ में है उनको भी पास करनी है। क्लियर है? सो that कि वो लोग भी Magnet Brains के साथ जुड़े, घर बैठे बैठे 100% फ्री एजुकेशन ले पाए। और हमारी वीडियोस को जब आप वॉच करते हैं तो लाइक जरूर करते रहिए, सो that teacher motivate होते हैं। इसी के साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए जल्दी से जल्दी, अगर आप फर्स्ट टाइम वॉच कर रहे हैं। सब्सक्राइब्ड हैं तो ऑलरेडी बहुत अच्छी बात है, नहीं है तो सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि नए वीडियोस बहुत जल्दी जल्दी आप लोगों के सामने आ रहे हैं। ठीक है, तो इस तरीके से आप लोग 100% फ्री एजुकेशन ले सकते हैं। एक नई वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए एक नई DPQ में। Bye, take care.